जमीद से आसमान को जोडती सरदार पटेल की ये कांसिव प्रतीमा प्रमान थी कि भारत ना सिर्फ दुनिया के सबसे ऊचे स्टैचु को बनाने का दम रखता है, बलके उसका निर्मान भी एक रिकॉर्ड तेजी से कर सकता है. चेहरे यहावगाव में जरा से भी चूखो तो एक बड़ी नराजगी का कारण बन सकता था. इस प्रतीमा के लिए लंबे समय तक अध्ययन चला. हमने साइकणों और हजारों फोटोग्राफ को देखा और जाचा लगभग एक वर्ष के समय तक. इस टैचू का डिजाइन 180 किलूमीटर विंड स्पीड भी जेल सकता है. स्टैचू किसी भी विपरिक परिस्तिती का सामना कर सकता है. 31 ओक्टोबर 2018 को जैसे ही स्टैचू अफ यूनिटी का इनाउगरेशन हुआ, गुजरात का ये चोट ऐसा इलाका एकतानगर सीधे वर्ल्ड मैप पे आ गया. मुझे आकर्शन प्यदा करके अटकडा नहीं था, मुझे वहां से प्रेणा प्यदा करनी थी. और इसलिए, जैसे बनाने से पहले एकता का मंत्र था, बनते समय एकता का मंत्र था, बनने के बाद भी उस पूरे परिश्रत को भारत की एकता का तिर्थस्थान बनाने की मेरे मन में कलपना रही. परियतन में लोग जो कुछ भी देखना चाहते हैं, वो सब स्टाच्व उफ यूनिटी में मौजूद है. किसी चितर के समाजी का अर्थी पिकास में सुधार तब होता है, जब आपके पास इस प्रकार की एतिहास एक सनरशनाय हो या लेंडमार्क डेवलपमेंट हो. हम जाएंगे, नए लोग आएंगे, समय बदलेगा, साल बीतेंगे, लेकिन अनेकता में भी एक रहने की ये वैलियूस हम भारतियों के अंदर ऐसे ही टिकी रहनी चाहिए. बिल्कुल सरदार पटेल के स्टाच्यू आफ यूनिटी की तरह, जो वक्त के मार के बाद भी साल दर साल स्तिर रहेगा. और इस बात का प्रतीक बना रहेगा कि भारत की अखंडता सिर्फ कहने या सुनने की बात नहीं, बलके एक सच्चाई है, वो सच्चाई जो पीडी दर पीडी हमने संभाल के रखी है. झाल